एक बार फिर से आपका मैs चैनल पे बहुत साँगत है एक ने डीजाइन के साथ देखी हूँ ही डीजाइने पर बहुत ही आसान तरीके से बनाईए इसे और दिखने में बहुत ही खुब स्वरी थै कि से पट्टे मंगल सुत्र भी के सकते हैं यहान पे मैंने एक साइट बना क करके । कट कर लेना है दो बार और अब हम धागे को पेंडेंट से अच्छे से इस तरह से हमें धागे को पेंडंट से बान लेना है कि इस तरह से और यहां पर एक नॉट लगेगी इस तरह से दो नीडल्स लिए मैंने 11 नंबर के उसमें साधा धागा पिरोगे एक साधी से नॉट लगाई है अब हम सुई को धागे में पिरो लेंगे और यहां पर मैंने गोल्डन बीड ले आए यह मीडम साइज का है बहुत छोटे बिर्स नहीं है एक गोल्डन बीड हम पिरो लेंगे यहां पर और दो दो धागे का हम सेप्रेशन करेंगे दो बार एक सुई हम राइट साइड में पिरोएंगे और एक सुई हम लेफ साइड में पिरोएंगे इस तरह से पिरोएंगे हमें सुई अब यहां पे दो काले बिर्स लिया है मैंने दो काले मनी लिया है जो काले मनी है उसका साइज भी मीडे में बहुत छोटे बिर्स नहीं है वो तो इस तरह से यहां पे मैंने दो बिर्स पिरूए है ब्लैक से बिर्स अब अब यहां पर मेने 5 ब्लाक सेट बिट्स लिए हैं राइट साइड में इस तरह से और लेफ साइड की जो नीरल है वह हम उन पाच ब्लाक सेट में से पास करेंगे और दुसरी तरफ खीचेंगे धागे को स्वी को हमें अच्छे से देखना है अच्छे से अज्जिस्स करना है इस तरह से हम धागे को दुसरी थरफ खीचेंगे और यहां पर हम क्रॉस करेंगे यानि कि टाइट करेंगे यहां पर इस तरह से हमें यहां पर टाइट करना है फीर से राइट साइड में मैंने पाच बलाक सेट बिर्स लिया है। लेफ साइड की नीडल हम सारे बिर्स में से पास करके दूसरी तरब खीचेंगे नीडल को और यहाँ पर हम धागे को अच्छे से टाइट करेंगे। तो यहां पे हमारा डीजायन बनता जाएगा देखें, तो यहां पे मैंने इस तरह से हम करेंगे, तो यहां पे मैंने 12 लाइन्स बनाई आप अब हम यहां पे golden bids लेने, ici पे मैंने 3 golden bids लिए लें, और left side की जो नीडल है, वो हम तीनों बिर्ड में से पास करके दुसरी तरफ खिचेंगे और यहां पर टाइट करेंगे यहां पर हम YOUR जो golden bits से उ Uh मैंने तीन इसले लिये क्या हमें जो ब्लाक लाइं ने जो काले लाइं बना ही वह फ्म हमें गोल्डन बिर्स अड़ेस्ट करना है उसी लाइन्स में तो यहाँ पर से पास करके दुसरी तरफ खीचेंगे और टाइट करेंगे और यहाँ पर मैंने जो golden birdze से उसकी 6 lines लिये मैंने अब फिर से हम black set birds की lines बनाएंगे फिर से वही design बनाएंगे हम design बहुत ही आसान है यहाँ पर मैंने फिर से 5 black set birds ले right side में और left side की जो needle है वो हम birds में से pass करके दूसरे तरफ खीचेंगे और यहाँ पर हम tight करेंगे design दिखने में बहुत ही खुबसरत है broad design है बनाने में उतना ही आसान है तो यहाँ तक मैंने पूरा design बना लिया है आप देख सकते है अब हमें यहाँ पे 5 black set birds ले थे पहले तो अब हमें यहाँ पे क्या करना है चार black set birds लेने right side में left side की जो needle है वो हम बिर्स में से चारो बिर्स में से पास करके दुसरी तरफ खीचेंगे और यहाँ पे tight करेंगे वेसे हमें वही करना है process same है steps same है इस तरह से चार के बाद अब हम यहाँ पे 3 black set birds लेंगे इस तरह से left side की जो needle है वो हम तीनों बिर्स में से पास करके दुसरी तरफ खीचेंगे और यहाँ पे धागे को हम tight करेंगे चार तीन दो एक इस तरह से हमारा sequence रहेगा यह मंगल सुत्र का design आपको कैसे लगता है मुझे जरूर कमेंट करके बताईएगा design पसंद आता है तो आप प्लीज एक like जरूर कीजिएगा अब यहाँ पे मैंने दो लिए याद रखिए हमें चार तीन दो एक इस तरह का sequence रख करेंगे उसे टाइट करेंगे अच्छे से इस तरह से अब जो धागा है उसमें से हम फिर से स्वी को पिरोएंगे और यहाँ पे हम स्कुरू पास करेंगे इस तरह से हमें यहाँ पे स्कुरू पास करना है design को हमें अच्छे से एक बार टाइट कर लेना है और यहाँ पे हमे में चार पाच नउर्स लगानी है अच्छे से हमारा Manol Sutra जो है वह अच्छे से लॉक हो हो जाए उस तरह से नॉर्स लगानी है टाकि इस तरह से आर चुट न जाए इस तरह से और जो एक्स्ट्रा का द्गा है वो कट कर देंगे हम और माचिस से उसे चिपका देंगे डिजाइन हमारा रेडी है मंगल सुत्र का जो नए वीवर्स है वो सब्सक्राइब करना मत भूलेगा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा थैंक यू